हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि आपकी सेकंड Installment आएगी या फिर नहीं आएगी। S C S T candidates का तो आपको पता ही होगा कि ऑलरेडी गवर्नमेंट उन्हें बता दिया है कि उनकी 2nd installment आएगी, इसलिए S C S T candidates कृपया इस वीडियो को ना देखें, बेवजह अपना समय बर्बाद ना करें और ना ही किसी तरह की कमेंट्स करें। आपकी Scholarship 100% आती है, सो आपको किसी भी तरह की कोई भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। हम केवल और केवल इस वीडियो में जनरल, ओबीसी और माइनॉरिटी कैटेगरी के ही बारे में बात करेंगे। सो वही स्टूडेंट्स इस वीडियो को वॉच करें और फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें। आपको पता ही होगा जितने भी भाई बहनों के पास छात्रवृत्ति भेजी जा चुकी है या फिर जिनके पास अभी नेक्स्ट एक या दो दिन में आने वाली है, उन सभी स्टूडेंट्स के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस भेजा जा रहा है कुछ इस तरह से, जिसमें आपका Scholarship का अमाउंट और जो फीस प्रतिपूर्ति होती है यानी कि फीस रिम्बर्समेंट, उसका अमाउंट यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, चाहे आप ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हों, जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हों या फिर माइनॉरिटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हों, सभी स्टूडेंट्स के पास धड़ाधड़ ये मैसेज आ रहा है जिसमें आपका जो अमाउंट है वो दो जगह लिखा हुआ है। ठीक है, एक जगह आप देख सकते होंगे Scholarship अमाउंट चौबीस सौ रुपये और फीस रिम्बर्समेंट अमाउंट जो है वो बीस हज़ार रुपये। तो ऐसे में इन स्टूडेंट्स को केवल और केवल एक ही Installment में दोनों ही अमाउंट प्रोवाइड कराए गए हैं। ठीक है, जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी के सभी भाई बहन बिल्कुल ध्यान दें, कमेंट्स करने से कोई फ़ायदा नहीं होता। वीडियो पर आप ध्यान दीजिए जो बताया जा रहा है यहाँ पर बीस हज़ार रुपये और चौबीस सौ रुपये ये, यानी कि बाईस हज़ार चार सौ रुपये ये जो है आपको ये एक ही Installment में गवर्नमेंट ने आपको प्रोवाइड करा दी गए। पहले क्या होता था, अलग-अलग Installment आती थी, चौबीस सौ रुपये की एक Installment और बीस हज़ार रुपये की एक Installment इस तरह से आपको प्रोवाइड कराई जाती है। लेकिन इस बार क्या है, दोनों ही Installment जो है वो आपको एक ही बार में उपलब्ध करा दी गई हैं। जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी के सभी भाई बहन ध्यान दें, कृपया फालतू में परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे ये जो कन्फर्मेशन मैसेज है वो गवर्नमेंट की तरफ से आपको इसी वजह से भेजा जा रहा है ताकि आप लोगों को ये पता चल सके कि आपको जो छात्रवृत्ति प्रोवाइड कराई गई है वो दो Installment वाली ही है, लेकिन एक ही Installment में आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दी गई, एक ही ट्रांजैक्शन के द्वारा एक ही बार में दोनों Installment आपको क्रेडिट की गई हैं। तो अब आपको किसी भी तरह की टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। मैं ये सोच समझ सकता हूँ कि इस बार आपका जो Scholarship का अमाउंट है यानी कि जो फीस रिइंबर्समेंट वाला अमाउंट है वो आपको आधा दिया जा रहा है। कुछ ही स्टूडेंट्स की पूरी फीस प्रतिपूर्ति आई होगी, वरना ज़्यादातर स्टूडेंट्स का जो अमाउंट है वो उन्हें आधे से भी कम दिया गया है। कुछ स्टूडेंट्स को आधा दिया गया है, जबकि बहुत ही कम ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको पूरी फीस प्रतिपूर्ति मिल पाई होगी। आप कमेंट्स बॉक्स में भी मुझे टाइप करके बता सकते हैं कि आपको फीस प्रतिपूर्ति के रूप में कितने पैसे दिए गए हैं। यहाँ पर जो फीस रिइंबर्समेंट वाला आपके पास मैसेज आया है, फीस रिइंबर्समेंट में आप देख लीजिए जितने रुपए यहाँ पर लिखे हुए हैं वही आपकी फीस प्रतिपूर्ति है। ठीक है, ये ऊपर जो कम वाले पैसे होते हैं, जो कम अमाउंट होता है, ठीक है, सबसे कम, वो आपकी Scholarship होती है, और जो यहाँ पर ज़्यादा अमाउंट होता है ये आपकी फीस प्रतिपूर्ति होती है। तो जनरल, ओबीसी और माइनॉरिटी कैटेगरी के सभी छात्र छात्राएं अब ये समझ ही गए होंगे कि उनकी जो 2nd installment है वो किसी भी कंडीशन में अब गवर्नमेंट प्रोवाइड नहीं करेगी। आपकी जो Installment आना थी वो एक ही Installment में दोनों ही अमाउंट आपको प्राप्त हो चुके हैं। कोई भी भाई बहन अभी इस कन्फ्यूज़न में बिल्कुल भी ना रहे।
यदि आपके पास इस तरह का मैसेज नहीं आ पाया है तो बहुत जल्दी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ये एस आ जाएगा। और जितनी भी भाई बहनों के पास ये मैसेज आ चुका है, कृपया कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। कुछ स्टूडेंट्स की ये शिकायत आ रही है कि ये जो मैसेज है ये बेवजह हमें भेजा जा रहा है, जबकि हमें जीरो रुपया भी नहीं भेजा गया। एक रुपये की बात तो अभी बहुत दूर है, करोड़ों किलोमीटर दूर है, लेकिन हमें जीरो रुपये का अमाउंट भी नहीं मिला है, जबकि गवर्नमेंट हमें धड़ाधड़ ये मैसेज क्यों भेज रही है। तो हो सकता है आपकी जो scholarship है वो अगले एक या दो दिन में आपको प्रोवाइड करा दी जाए, जिस वजह से आपको यहाँ पर जो अमाउंट का scholarship का यहाँ पर मैसेज है वो भेजा जा रहा है। इसके साथ ही कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनका पेटीएम का बैंक बना हुआ होता है, ठीक है, या फिर एयरटेल पेमेंट बैंक बना हुआ होता है, उस अकाउंट को भी आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। हो सकता है उस अकाउंट में आपकी scholarship ट्रांसफ़र की गई हो। कुछ स्टूडेंट्स को पता नहीं होता बट उनकी बैंक बने हुए होते हैं, ठीक है, तो ऐसे में उसमें भी आपकी छात्रवृत्ति आ सकती है यदि वो आधार से रजिस्टर्ड किए हुए हों, ठीक है। तो इस बार उसको आप ज़रूर चेक कर लीजिए, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स के ऐसे यहाँ पर कमेंट्स आ रहे हैं या फिर उनके ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि हमें scholarship प्रोवाइड ही नहीं कराई गई है गवर्नमेंट की तरफ से, और ये यहाँ पर जो अमाउंट वाला ये मैसेज है ये हमारे पास आ चुका है। तो ऐसे सभी स्टूडेंट्स इस बात का ध्यान रखें, अपने जो अलग दूसरे बैंक हैं उन सभी को एक बार खंगाल जरूर लें, ताकि आपके मन में किसी भी तरह की जो कन्फ्यूज़न है वो दूर हो सके। और इसी तरह से जुड़ी है छोटी बड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहेगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.